प्रियंका चोपड़ा सरोगेसी तकनीक से मां बन गई हैं। प्रियंका से पहले बॉलीवुड एक्ट्रेस प्रीति जिंटा, शिल्पा शेट्टी, शाहरुख खान, करण जौहर और एकता कपूर जैसे कई सितारे सरोगेसी की मदद से पेरेंट्स बन चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सरोगेसी क्या होती है और भारत में इसके क्या नियम हैं। क्या कोई भी सरोगेसी की मदद से माता-पिता बन सकता है? नमस्कार, मैं साक्षी डोबरियाल और आप देख रहे हैं News10India. सरोगेसी का मतलब जिसमें कोई भी कपल बच्चा पैदा करने के लिए किसी महिला की कोख किराए पर ले सकते हैं। सरोगेसी में कोई महिला अपने या फिर डोनर के एग्स के जरिए किसी दूसरे कपल के लिए प्रेग्नेंट होती है। सरोगेसी से बच्चा पैदा करने के पीछे कई वजह हैं, जैसे कि अगर कपल के अपने बच्चे नहीं हो पा रहे हों, गर्भाधारण से महिला की जान को खतरा या और भी कई परेशानियां होने की आशंका है, या फिर कोई भी महिला खुद बच्चा पैदा करना ना चाह रही हो। जो औरत अपनी कोख में दूसरे का बच्चा पालती है वह सरोगेट मदर कहलाती है। सरोगेसी में एक महिला और बच्चे की चाह रखने वाले कपल के बीच एक एग्रीमेंट किया जाता है। इसके अंदर इस प्रेगनेंसी से पैदा होने वाले बच्चे के कानूनन माता-पिता वो ही कपल होते हैं जिन्होंने सरोगेसी कराई है। सरोगेट मां को प्रेगनेंसी के दौरान अपना ध्यान रखने के लिए मेडिकल जरूरत के लिए पैसे दिए जाते हैं ताकि वो गर्भावस्था में अपना ख्याल रख सके। आइए जानते हैं सरोगेसी कितने तरह की होती है। सरोगेसी भी दो तरह की होती है। पहले सरोगेसी को ट्रेडिशनल सरोगेसी कहते हैं, जिसमें होने वाले पिता या डोनर का स्पर्म सरोगेसी अपनाने वाली महिला के एग से मैच कराया जाता है। इस सरोगेसी में सरोगेट मदर ही बायोलॉजिकल मदर होती है। वहीं दूसरी तरफ जेस्टेशनल सरोगेसी में सरोगेट मदर का बच्चे से संबंध जेनेटिकली नहीं होता, यानी प्रेगनेंसी में सरोगेट मदर के एग का इस्तेमाल नहीं किया जाता। सरोगेट मदर बच्चे की बायोलॉजिकल मां नहीं होती, वो सिर्फ बच्चे को जन्म देती है। इसमें होने वाले पिता के स्पर्म और माता के एग्स का मेल या डोनर के स्पर्म और एग्स का मेल टेस्ट ट्यूब के जरिए कराने के बाद ही इसे सरोगेट मदर के यूट्रस में प्रत्यारोपित किया जाता है। आइए जानते हैं भारत में क्या है सरोगेसी के नियम। सरोगेसी के दुरुपयोग को देखते हुए अब भारत में इसे लेकर तमाम नियम तय कर दिए गए हैं। ज्यादातर गरीब महिलाएं आर्थिक परेशानियों के चलते सरोगेट मदर बनती हैं। सरकार की तरफ से इस तरह की कमर्शियल सरोगेसी पर लगाम दी गई है। 2019 में ही कमर्शियल सरोगेसी पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, जिसके बाद सिर्फ मदद करने के लिए ही सरोगेसी का ऑप्शन खुला रह गया है।
कमर्शियल सरोगेसी पर रोक लगाने के साथ ही नए बिल में अल्ट्रास्टिक सरोगेसी को लेकर भी नियम कायदों को सख्त कर दिया गया था। इसके अंदर विदेशियों, सिंगल पेरेंट्स, तलाकशुदा जोड़ों और लिव इन पार्टनर्स और एलजीबीटी समुदाय से जुड़े लोगों के लिए सरोगेसी के रास्ते बंद कर दिए गए हैं। सरोगेसी के लिए महिला के पास मेडिकल रूप से पूरी तरह फिट होने का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी वह एक सरोगेट मां बन सकती है। वहीं सरोगेसी का सहारा लेने वाले कपल के पास इस बात का मेडिकल प्रमाण पत्र होना चाहिए कि वो इनफर्टाइल है। लेकिन सरोगेसी रेगुलेशन बिल 2020 में कई तरह के सुधार किए गए हैं। इसमें किसी भी इच्छुक महिला को सरोगेट बनने की अनुमति दी गई है। आइए जानते हैं कितना खर्चा आता है सरोगेसी की इस प्रक्रिया में। डॉक्टर्स के अनुसार ऐसा कहना है कि सरोगेसी एक बहुत महंगी प्रक्रिया है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ 70 से ज्यादा महिलाएं हर साल अपनी कोख बेचती हैं। हर महीने 6 से 8 सरोगेट मदर बच्चे को दे रही हैं। सबसे खास बात तो ये है कि 90% मामलों में सरोगेट मदर को कोख का किराया दिया जाता है। सरोगेसी प्रक्रिया में खर्च 15 से 20 लाख रुपए आसानी से आता है। आगे ऐसा भी कहा गया है कि सरोगेसी का ऑप्शन चुनना गलत नहीं है, लेकिन इसके लिए आपके पास पूरी जांच पड़ताल करनी जरूरी है। ज्यादातर देखा जाए तो सरोगेसी से कम समय में पैसे की चाहत में इसे महिलाएं अपना रही हैं। परिवार का भविष्य सुरक्षित करने, बच्चों को सही देखभाल और पढ़ाई या फिर किसी के इलाज के खर्चे उठाने के लिए छोटे वर्ग की महिलाओं को सरोगेसी पैसे कमाने का एक आसान रास्ता दिखता है। अगर देखा जाए तो इसके ऊपर एक फिल्म भी बनी है, जिस फिल्म का नाम है चोरी चोरी चुपके चुपके। इस फिल्म में प्रीति जिंटा, सलमान खान और रानी मुखर्जी मुख्य भूमिका निभाते हैं। फिल्म में कुछ ऐसा होता है कि रानी मुखर्जी बच्चे को जन्म नहीं दे पाती तो उसके लिए प्रीति जिंटा सरोगेट मदर बनती है। कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि बच्चे को जन्म देने के बाद सरोगेट मां भावनात्मक लगाव के चलते बच्चे को देने से इनकार कर देती है और ऐसी स्थिति में विवाद की स्थिति निर्मित हो जाती है। ऐसे कई मामले सामने भी आए हैं। दूसरी ओर कई बार ऐसा भी होता है कि जब जन्म लेने वाली संतान विकलांग होती है या किसी और बीमारी से ग्रस्त होती है तो इच्छुक दंपति उसे लेने से इनकार भी कर देती है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी और अब तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो ज़रूर करें।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।